नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BSA Tricky Classes में। तो दोस्तों आज की क्लास में हम लोग, जैसे कि आप सभी को पता है कि SSC MTS, SSC MTS मैदान जंग पेपर आप लोगों का अप्रैल 2023 में होना बिल्कुल तय है। आप लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ 90 दिन बचे हैं, तो ज्यादा समय बचा नहीं है। अगर अब नहीं पढ़ोगे दोस्तों यहाँ पर तो आप लोगों का सिलेक्शन होना भी अब मुश्किल है, क्योंकि आपको पता है यहाँ पर जीके और इंग्लिश, मैथ और रीजनिंग तो दोस्तों सभी लोग कर लेते हैं। प्रॉब्लम आप लोगों को जीके और इंग्लिश में आती है, क्योंकि किसी को नहीं पता कि जीके में दोस्तों कौन से पोर्शन से किस टॉपिक से कौन सा क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। तो इसके लिए बिल्कुल आप सभी लोग तैयार हो जाइए। आज हम लोग यहाँ पर जीके का रिवीजन करने वाले, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। अगर आप नहीं पढ़ोगे तो आपका सिलेक्शन भी नहीं होगा, ये सीधी बात है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के और देखते हैं आज का पहला सवाल। ये रहा आप लोगों के सामने। तो दोस्तों क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको दिया गया है, निम्नलिखित में से आपका कौन सुमेलित नहीं है। जैसे सामवेद में विज्ञान का ज्ञान, ऋग्वेद में स्मृति के भजन का ज्ञान, अथर्ववेद में जादू टोना और यजुर्वेद में आपका यज्ञ संबंधी सूत्र हो गए। तो आपको बताना दोस्तों कौन सा आप लोगों का गलत दे रखा है, ये आपको बताना है। सही जवाब क्या होगा, ए, बी, सी या फिर डी। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो मेरे प्यारे मित्रों गलत आपका सामवेद है। गलत जो है दोस्तों आप लोगों का सामवेद है। तो जिन दोस्तों का भी आंसर ए आ रहा है बिल्कुल राइट है, ठीक है, समझ में आ गई बात। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। अथर्ववेद जो है दोस्तों आपका कितने खंडों का एक संग्रह है। अगर हम अथर्ववेद की बात करेंगे दोस्तों, अथर्ववेद जो है कितने खंडों का संग्रह है बताइए, 20, 15, 10 या फिर 5। देखिए दोस्तों अथर्ववेद की बात करेंगे तो अथर्ववेद आपका 20 खंडों का संग्रह है। अथर्ववेद जो है दोस्तों आप लोगों का ये 20 खंडों का आप लोगों का संग्रह है, जिसमें टोटल आप लोगों के 6000 मंत्र हैं और 730 भजन हैं। मंत्र कितने हैं दोस्तों आपके, 6000 इसमें आप लोगों के मंत्र दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर आपके सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। क्वेश्चन आप लोगों का ये दिया गया है, ऋग्वेद में ऋषि विश्वामित्र और दो नदियों के बीच जो संवाद हुआ है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर देवी के रूप में जिसे पूजा जाता है, ये नदियां दोस्तों आपकी कौन सी हैं। ये क्वेश्चन अभी जो आप लोगों का अप्रैल 2022 में पेपर हुआ था सीजीएल का, उसमें पूछा गया है। तो ऋग्वेद में ऋषि विश्वामित्र और दो नदियों के बीच में संवाद के रूप में एक स्रोत है जिसे देवी के रूप में पूजा जाता है। तो ये नदियां जो हैं आप लोगों की कौन सी हैं, तो ये नदियां हैं ब्यास और सतलुज।
ध्यान रखिएगा दोस्तों, राइट आंसर आपका हो जाएगा ब्यास और सतलुज। ये दो नदियां हैं दोस्तों जिन्हें ऋग्वेद में देवी के रूप में पूजा जाता है। और आपको एक बात बता दें, देवप्रयाग वह स्थान है जहां पर अलकनंदा और भागीरथी नदियों का संगम होता है। अलकनंदा और भागीरथी नदियों का संगम कहां पर होता है? ये होता है देवप्रयाग में। ये कहां पर होता है आपका? देवप्रयाग में होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण धर्म सूत्रों और धर्म शास्त्रों द्वारा निर्धारित नियमों के मुताबिक प्राचीन भारत में लोगों की रक्षा करने और न्याय के प्रशासन के लिए जिम्मेदार है? देखो दोस्तों, प्राचीन काल में दोस्तों यहाँ पर चार भाग में जो है दोस्तों यहाँ पर लोगों को बांटा गया था, चार वर्णों में लोगों को बांटा गया था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो रक्षा करना काम किसका है दोस्तों? तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, रिकॉर्डिंग नहीं है भाई, लाइव वीडियो है, ठीक है। तो अंकित यादव पढ़ाई पर फोकस करो, रिकॉर्डिंग और लाइव से क्या प्रभाव पड़ता है। तो मैं यहाँ पर क्वेश्चन नहीं मिल रहे हैं या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं मिला मिल रहे हैं या कोई करा नहीं रहा है यहाँ पर। रिकॉर्डिंग लाइव का कोई मतलब नहीं होता, अपनी पढ़ाई पर फोकस करो, ठीक है। पढ़ने को मिल रहा है, खाली ये देखो कि क्वेश्चन कितने इंपॉर्टेंट करा रहे हैं और क्वेश्चन हम वही करा रहे हैं जो पेपर में आए हुए हैं। आप खुद देख सकते हो सारे के सारे नए क्वेश्चन जो पेपर में आ चुके हैं। जो एसएससी पूछता है वही क्वेश्चन हम सिर्फ करा रहे हैं। फालतू क्वेश्चन कराने का ना मेरे पास टाइम है और ना आपके पास टाइम है कि आप फालतू पढ़ो या फालतूगिरी करो आके यहाँ पे। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, क्षत्रिय लोगों का काम होता था रक्षा करना और न्यायिक रूप से प्रशासन करना। ब्राह्मण का काम था पूजा पाठ करना, व्यापार करना काम था वैश्यों का, और बाकी दोस्तों शूद्रों का काम था दोस्तों यहाँ पर दास दासता का काम था शूद्रों का। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा वेद संगीत से संबंधित है? संगीत जो है दोस्तों आपका किसमें दिया गया है, इसको बताइए। तो दोस्तों संगीत की अगर हम बात करेंगे तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सामवेद। सा से संगीत, सा से सामवेद, सा से संगीत, सा से सामवेद गायन के लिए सबसे पुराना आपका वेद है और बाकी ऋग्वेद आपका सबसे प्राचीन है। एक पेपर में क्वेश्चन आता है जादू टोना। जादू टोना जो है दोस्तों किस वेद में आप लोगों का है ये आपको बताना है। जादू टोना जो है दोस्तों, ताबीज, ये सब जो है पुस्तक ये अथर्ववेद में है। जादू टोने से संबंधित कौन सा वेद है दोस्तों? जादू टोने से संबंधित वेद है आपका अथर्ववेद है, ठीक है। यजुर्वेद में प्रार्थनाओं का ग्रंथ है और ऋग्वेद सबसे प्राचीन ग्रंथ है। यजुर्वेद यज्ञ से भी संबंधित है, ये प्रार्थना और यज्ञ वाला वेद है। यजुर मतलब यज्ञ। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा वेद सबसे पुराना है? बच्चा बच्चा जानता है, सबसे पुराना वेद है आपका ऋग्वेद। सबसे पुराना वेद कौन सा है?
सबसे पुराना वेद आपका जो है ऋग्वेद है। और गायन के लिए अगर पूछे सबसे पुराना वेद कौन सा है, गायन के लिए सबसे पुराना वेद है दोस्तों आप लोगों का सामवेद है, ठीक है। जादू टोना अथर्ववेद में है। और ऋग्वेद की अगर हम बात करेंगे 1028 सूक्त याद रखिएगा, 1028 भजन है, इंद्र देवता, इस सब के बारे में बताया गया है। 1800 से 1500 ईसा पूर्व की 30 ऋग्वेद पांडुलिपियों को यूनेस्को की memory of the world register में किस वर्ष में इसको शामिल किया गया? देख रहे हो कितना खतरनाक और डीपली क्वेश्चन पूछा गया है कि ऋग्वेद पांडुलिपियों को यूनेस्को की यहाँ पर memory of the world register में शामिल किया गया है। ये SSC MTS का देखो पेपर है और एमटीएस यानी कि टेंथ लेवल के पेपर में ही कितना डीपली क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा 2007। तो इसमें करंट का भी मतलब नहीं है दोस्तों, 21 का पेपर है, 2007 का क्वेश्चन है, तो करंट से भी मतलब नहीं है आप लोगों का। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा 2007 में 30 पांडुलिपियों को यहाँ पर यूनेस्को की memory of the world register में शामिल किया गया। पुराणों के मुताबिक भगवान विष्णु जी ने पृथ्वी को बचाने के लिए कौन सा रूप धारण किया था जब पृथ्वी पानी में डूब गई थी? ठीक है ना, लॉजिकल क्वेश्चन है दोस्तों। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो भगवान विष्णु जी ने एक वाराह का अवतार लिया था, एक वाराह का अवतार लिया था। पुराण ये बताते हैं दोस्तों कि भगवान विष्णु जी ने पृथ्वी को बचाने के लिए वाराह का रूप धारण किया था जब पृथ्वी आपकी पानी में डूब गई थी। वाराह जो रूप है दोस्तों हमारा यहाँ पर, ये रूप आप लोगों का यहाँ पर सुअर का है। और हिंदू भगवान की अगर हम बात करेंगे, भगवान विष्णु जी के 10 अवतारों में से ये तीसरा अवतार है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े दोस्तों। और अगर हम इस शब्द की बात करेंगे दोस्तों, ये किस चीज का प्रतीक है? ये प्रतीक है दोस्तों बलिदान का, ठीक है ना। ये शब्द आप लोगों का बलिदान का प्रतीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, एक व्यक्ति का वैदिक दृष्टिकोण और समाज के साथ उसका संबंध जीवन के चार लक्ष्यों से निर्धारित होता है। निम्नलिखित में से कौन सा लक्ष्य इसमें नहीं है? सिद्धि, अर्थ, मोक्ष और काम। जीवन के, देखो दोस्तों, जीवन के चार लक्ष्य हैं दोस्तों, जीवन के आपके चार लक्ष्य हैं, तो इसमें आप लोगों का सिद्धि लक्ष्य नहीं है। देखो अर्थ लक्ष्य है, मोक्ष लक्ष्य है, धर्म लक्ष्य है, सिद्धि नहीं है दोस्तों। सिद्धि वह लक्ष्य नहीं है जो किसी व्यक्ति के वैदिक दृष्टिकोण और समाज के साथ उसके संबंध को निर्धारित करे। तो इसमें दोस्तों चार में कौन कौन से आ जाते हैं? देखो अर्थ, मोक्ष, धर्म और आपका काम, ठीक है ना दोस्तों। सबसे पहला पैसा होना चाहिए, या यानी कि आपका वंश आगे बढ़ना चाहिए, मोक्ष मिलना चाहिए और धर्म होना चाहिए। ये चार हमारे लक्ष्य हैं, अर्थ, मोक्ष, धर्म और काम। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है। अच्छा, रामायण के मुताबिक दोस्तों किसका दूसरा नाम रत्नाकर था? बहुत बढ़िया सवाल है दोस्तों यहाँ पर।
रामायण के मुताबिक हमारे पुराणों से, रामायणों से, धार्मिक ग्रंथों से जो है क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो रत्नाकर नाम था दोस्तों हमारे महर्षि वाल्मीकि जी का, दूसरा नाम था रत्नाकर जी। याद रखिएगा दोस्तों, रामायण के मुताबिक वाल्मीकि जी का दूसरा नाम रत्नाकर था। वाल्मीकि जी का जन्म जो है अग्नि शर्मा के रूप में भृगु गोत्र के प्रचेता, जिसे हम लोग सुमाली नाम से जानते हैं, एक ब्राह्मण रूप में परिवार में हुआ था। और ये एक बार जो है महान ऋषि नारद जी से मिले थे और उनके साथ उनके कर्तव्यों का इन्होंने प्रवचन भी दिया है। रामायण जो है दोस्तों ये हमारी महर्षि वाल्मीकि जी की है और अगर रामचरितमानस जी की बात करेंगे तो वो जो है तुलसीदास जी के द्वारा लिखी गई है। महाभारत जो है वेद व्यास द्वारा लिखी गई है। वैदिक भजनों के मुख्य संग्रह कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? सूत्र, पाद, संहिता या मुख। वैदिक भजनों के मुख्य संग्रह क्या कहलाते हैं? इनको बोलते हैं दोस्तों संहिता बोलते हैं। तो याद रखना दोस्तों, सही जवाब हो जाएगा आपका संहिता हो जाएगा। भजनों के मुख्य संग्रह कहलाते हैं संहिता कहलाते हैं, ठीक है ना। करीब 10,028 वैदिक संस्कृत भजनों में कुल 10,600 छंदों का संग्रह है। और ऋग्वेद में बात करेंगे आपके 10 मंडल, याद रखिएगा आप लोग। कितने मंडल है दोस्तों आप लोगों के? 10 मंडल हैं। अब बढ़ते हैं आगे। पुरुष सूक्त किस देवता का एक मंत्र या संग्रह है? तो यहां पर आपको बताना है पुरुष सूक्त किस वेद का एक मंत्र संग्रह है? तो ये है ऋग्वेद का। देख रहे हो कितना जो है डीपली क्वेश्चन पूछा जा रहा है आप लोगों से। पेपर भी दोस्तों 2021 का सीएचएसएल का है। तो पुरुष सूक्त जो है दोस्तों किस वेद का एक मंत्र संग्रह है? तो ऋग्वेद हो जाएगा। सूक्त का सबसे अधिक इस्तेमाल किया जाने वाले में 24 मंत्र और श्लोक होते हैं। पुरुष सूक्तम जो है भगवान विष्णु जी को समर्पित है, जिन्हें भजन में महान पुरुष के रूप में वर्णित किया गया है। पुरुष सूक्त में आप लोगों के 5 सूक्तों में से एक है पुरुष सूक्त, विष्णु सूक्त, श्री सूक्त, भू सूक्त और नीला सूक्त। अगला क्वेश्चन, वैदिक भजनों या मंत्रों के संग्रह को किस नाम से जाना जाता है? वैदिक भजनों या मंत्रों के संग्रह को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको कहते हैं संहिता। भी मैंने पढ़ाया था, अभी आपको बताया था कि भजन और जो आपकी संहिता है इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं दोस्तों संग्रह को संहिता बोलते हैं। तो अभी मैंने आप लोगों को वैदिक भजन पढ़ाए थे, वो क्वेश्चन आप लोगों का सीजीएल में पूछा गया था और सेम क्वेश्चन ये वाला यही क्वेश्चन सीपीओ में रिपीट हुआ। ये क्वेश्चन 2020 में था और वो क्वेश्चन आपका 2021 में पूछा गया था, आपका 18/8/2021 में पूछा गया था। मतलब सेम क्वेश्चन आपका एसएससी का रिपीट हो रहा है, तो इसलिए सारे क्वेश्चन आप लोग पढ़ के जाइएगा। राइट आंसर हो जाएगा भजनों या मंत्रों का संग्रह संहिता के नाम से जाना जाता है। ऋग्वेद पुस्तक में कितने मंडलों में विभाजित किया गया है? तो अभी हमने आपको क्या पढ़ाया था?
ऋग्वेद को कितने मंडलों में यहाँ पर विभाजित किया गया है? तो ऋग्वेद में आप लोगों के दोस्तों करीब दस मंडल हैं। तो याद रखिएगा दोस्तों, दस पुस्तकीय मंडलों में विभाजित किया गया है, जो हिंदू धर्म की सबसे प्राचीन या पुरानी पवित्र पुस्तकों में से एक है। इसमें दस मंडल हैं और एक हज़ार अट्ठाईस अगर हम बात करेंगे, एक हज़ार अट्ठाईस कविताओं का इसमें संग्रह है। तो जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों यहाँ पर दस, बिल्कुल राइट है। राजकीय प्रतीक पर सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते दोस्तों किस उपनिषद से लिया गया है? कई बार एक क्वेश्चन आप लोगों का पूछा जा चुका है। तो सत्यमेव जयते लिया गया है मुंडक उपनिषद से। सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है? ये लिया गया है मुंडक उपनिषद से। वैदिक काल के एक चरण में राजा को गोपति कहा जाता था, गोपति, जिसका मतलब क्या होता है दोस्तों? गौपति का मतलब दोस्तों क्या होता है? गौपति का मतलब होता है मवेशियों का स्वामी। देखो गो का अर्थ आपका गाय हो गया और गाय को दोस्तों यहाँ पर मवेशी यानी कि कैटल्स कहा जा रहा है। कैटल्स यानी कि इसका झुंड, ठीक है ना, मवेशियों के झुंड को बोलते हैं हम लोग कैटल। तो मवेशियों का स्वामी गोपति को कहा जाता था, याद रखिएगा। अब आते हैं वेदांग पर। वेदांगों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अनुष्ठान को दर्शाता है? दोस्तों वेदांगों के संदर्भ में कौन सा शब्द अनुष्ठानों को दर्शाता है? तो अभी मैंने आपको पढ़ाया था कल्प। याद रखिएगा दोस्तों, कल्प जो है अनुष्ठान का निर्देश देता है। यह वैदिक अनुष्ठानों के लिए प्रक्रियाओं के मानकीकरण, परिवार में जन्म, विवाह, मृत्यु जैसी प्रमुख घटनाओं से जुड़े अनुष्ठानों के साथ साथ विभिन्न चरणों में एक व्यक्ति के जीवन के व्यक्तिगत आचरण और उचित कर्तव्यों पर चर्चा करने पर केंद्रित है। तो अनुष्ठान मतलब हो गया कल्प, काया, शरीर। निम्नलिखित नदियों में से किसे वैदिक काल में परुषणी के नाम से जाना जाता था? परुषणी, ठीक है ना। तो अभी मैंने आपको बताया दोस्तों परुषणी, तो इसका संबंध हो जाएगा दोस्तों आपका रावी से। परुषणी रावी, याद है, भूल गए आप लोग। तो परुषणी को जो है दोस्तों रावी कहा गया है। बाकी एक और याद रखिएगा, इरावती के रूप में भी इसको जाना जाता है। परुषणी, रावी या इरावती, ठीक है ना। देखो देखो इरावती, तो दोस्तों रा ले लिया, वा ले लिया और ती में से बड़ी निकाल ली, तो रावी से ही इरावती बना, रावी से ही परुषणी बना। परुषणी, रावी, इरावती सब एक ही है। और प्राचीन यूनानियों के लिए इन्होंने हाइड्रोडोट्स के रूप में जाना जाता है। एक और याद रखिएगा दोस्तों, हाइड्रोडोट्स, ठीक है ना। बाकी सतलज, चिनाब, ब्यास, यह भी हमने आप लोगों को पढ़ाया था। वैदिक सिद्धांत के मुताबिक निम्नलिखित में से कौन सा गलत कथन दे रखा है? क्षत्रिय योद्धा शासकों की उत्पत्ति पुरुष के बाहां से हुई है, वैश्य या फिर आम लोगों की उत्पत्ति पुरुष के जांघों से हुई है, ब्राह्मण या पुजारियों की उत्पत्ति पुरुष के कान से हुई है, शूद्र या श्रमिकों की नौकरी की उत्पत्ति पुरुष के पैरों से हुई है।
तो दोस्तों अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, कौन सी बात जो है यहाँ पर गलत दे रखी है, तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे सी वाला पॉइंट आपका गलत दे रखा है। वैदिक सिद्धांत ये कहता है कि ब्राह्मण या पुजारी जो है पुरुष के पुरुष के मुख से निकले हैं। ये जो निकले हैं दोस्तों कान से नहीं निकले हैं, ये पुरुष के मुख से निकले हैं। ब्राह्मण जो है दोस्तों पुरुष के मुख से निकले हैं, क्षत्रिय जो है आप लोगों के पुरुष के बाहों से निकले हैं, और वैश्य जमींदारी जो है दोस्तों ये जांघों से निकले हैं, और शूद्र जो है इंसानों के पैरों से निकले हैं। ठीक है ना। अगर आप इंसान के शरीर की यहाँ पर रचना देखेंगे तो चारों हिस्से दिख जाएंगे आप लोगों का। ये मुख हो गया, ये दोस्तों बाहें हो गई क्षत्रिय, ये आप लोगों की दोस्तों यहाँ पर जांघें हो गई, यानी कि दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा वैश्य, और ये पैर हो जाएंगे यानी कि शूद्र हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन, महावीर स्वामी जी को दोस्तों मोक्ष कहाँ प्राप्त हुआ था? भगवान महावीर जी को मोक्ष जो है कहाँ प्राप्त हुआ था, ये आप लोगों को बताना है। भगवान महावीर जी ने पावापुरी में मोक्ष प्राप्त किया था। सही जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों? राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का पावापुरी। पावापुरी में मोक्ष प्राप्त हुआ था दोस्तों। अगर हम आप लोगों से पूछें गौतम बुद्ध जी को महापरिनिर्वाण कहां प्राप्त हुआ, कमेंट में इसका जवाब फटाफट से बताएंगे दोस्तों। गौतम बुद्ध जी को महापरिनिर्वाण जो है दोस्तों, महापरिनिर्वाण कहां प्राप्त हुआ, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स के माध्यम से बताना है। तो पावापुरी यानी कि पावा जो कि बिहार राज्य के नालंदा जिले में है, इसे अप्पापुरी के नाम से भी जाना जाता है। ये है पाप रहित नगर। ठीक है, तो मोक्ष प्राप्त हुआ दोस्तों यहां पर पावापुरी में। ठीक है, इसके बाद दोस्तों कुछ और भी हमने आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं जो आप लोगों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की संघीय विशेषता नहीं है? तो अब आप लोगों को दोस्तों बताना है निम्नलिखित में से दोस्तों कौन भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है। देखो, दोहरा सरकार, शक्तियों का विभाजन, अखिल भारतीय सेवाएं, या फिर दोस्तों हो जाएगा आप लोगों का लिखित संविधान। चलिए फटाक से बताइए आप लोग करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा। तो जिनका भी आंसर आ रहा है अखिल भारतीय संविधान सेवाएं, ये आपका नहीं होगा। देखो दोहरी सरकार यूपी और आप लोगों का दोस्तों यहाँ पर यूपी हो गया, राज्य वाली हो गई और केंद्र वाली हो गई, दोहरी सरकार हो गई। शक्तियों का विभाजन भी किया है तो राज्य और केंद्र में शक्तियों का बंटवारा भी किया है। हमारा संविधान लिखित संविधान है, लेकिन ऑल इंडिया सर्विसेज ये संविधान की संघीय विशेषता नहीं है, तो सी वाला पॉइंट आपका नहीं होगा। संघीय विशेषता का मतलब है दोस्तों शक्तियों का बंटवारा, सर्वोच्च शक्ति, लिखित संविधान, कठोर संविधान, न्यायपालिका और द्विसदनीय विधानमंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान में अर्ध संघीय बताया है किसने बताया दोस्तों? किस व्यक्ति ने दोस्तों भारत के संविधान को अर्ध संघीय बताया है? बहुत ही डीपली क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा रहा है।
राइट आंसर हो जाएगा के सी वियर, के सी वियर। तो भारतीय संविधान को के सी वियर ने संघीय रूप में लेकिन भावना में एकात्मक और अर्ध संघीय रूप में वर्णित किया है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें मॉरिस जोन्स की, इन्होंने सौदेबाजी संघवाद का नाम दिया है। ग्रानविले ऑस्टिन ने सहकारी संघवाद, आइवर जेनिंग्स ने केंद्रीकरण की प्रवृत्ति वाला संघ कहा है। ये कुछ डीपली पॉइंट्स हैं जो आप लोगों को पता होना चाहिए, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। भारतीय संविधान सभा के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? संविधान सभा के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? संविधान सभा मई 1947 में भारत की राष्ट्रमंडल की सदस्यता की पुष्टि की गई। अगर हम बात करें, देख सकते हो दोस्तों, ये अभी आपका सीजीएल में पूछा गया था, 11 अप्रैल 2022 का क्वेश्चन है सेकंड शिफ्ट का। भारत संविधान सभा ने जनवरी 1995 में अपना राष्ट्रगान गाया, 1948 में राष्ट्रीय गीत को अपनाया और 1949 में राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया। कौन सी बात आपकी सही है ये आपको बतानी है। तो एक ही बात दोस्तों सही है, बात है दोस्तों 24 जनवरी 1950 की। 24 जनवरी 1950 को जन गण मन, रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा रचित जन गण मन, ठीक है ना, तो ये राष्ट्रगान हम लोगों ने 1950 में अपनाया है। बी वाला पॉइंट जो है आप लोगों का सही दे रखा है, बाकी सारे पॉइंट आप लोगों के गलत दे रखे हैं। वहीं अगर हम बात करें वंदे मातरम की, तो 24 जनवरी 1950 को ही भारतीय संविधान सभा ने 1950 में ही राष्ट्रीय गान, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम, ठीक है ना, वंदे मातरम, इसको भी 1950 में अपनाया है। ध्वज अपनाया है 1947 में, जो हमारा ध्वज तिरंगा है ना दोस्तों, 22 जुलाई, याद करो वो दिन पढ़ाया था आप लोगों को, 22 जुलाई, 22 जुलाई 1947 को हम लोगों ने तिरंगे को अपनाया है, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों। और नाइनटीन उन्नीस सौ ग्यारह में कोलकाता में दोस्तों पहली बार गाया गया था। संविधान सभा को 1947 में नहीं, 1950 में 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा को जो है अपनाया गया था। तो सारी बातें गलत, बी हमारा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, भारत में संविधान को बनाने वाली संविधान सभा में कितनी महिला सदस्य थी? अरे ये क्वेश्चन तो बिल्कुल रटा रटा मिल चुका है, उस दिन हमने CURRENT AFFAIRS में भी डिस्कस किया था और ये पेपर देखो 11 अप्रैल को पूछा भी गया है। जब संविधान सभा का गठन हुआ था ना तो महिलाएं थी उसमें 15 महिलाएं थी। कौन कौन सी महिलाएं थी दोस्तों? तो याद रखिएगा 15 महिलाएं जो थी संविधान सभा में जब गठन किया जा रहा था, संविधान सभा को बनाया जा रहा था, उस समय 15 महिलाओं ने इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। तो याद रखिएगा दोस्तों 6 दिसंबर 1946 को संविधान सभा का गठन किया गया। संविधान सभा का जो विचार है 1934 में दिमाग में आ गया था। संविधान सभा का जो विचार है 1934 में ये एम एन राय के जो है दिमाग में आ चुका था, एम एन रॉय के दिमाग में आ गया था, ठीक है ना। अस्थायी अध्यक्ष थे सच्चिदानंद सिन्हा, स्थायी अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद जी, संवैधानिक सलाहकार बी एन राव जी और मसौदा समिति के अध्यक्ष भीमराव अंबेडकर जी, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। भारत की संविधान सभा की सदन समिति के अध्यक्ष कौन थे? ये वही हैं दोस्तों जिन्होंने यहाँ पर भूखे रहकर जो है दोस्तों अपनी जो है जान गंवा दी थी। तो ये महान व्यक्ति आप लोगों के कौन हैं? गांधी जी के करीबी व्यक्ति हैं। इनका नाम है दोस्तों वी पट्टाभी सीतारमैया जी, जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों वी पट्टाभी सीतारमैया जी बिल्कुल राइट है। ये भारतीय संविधान सभा की हाउस कमेटी के अध्यक्ष थे, संविधान सभा की हाउस कमेटी के अध्यक्ष थे और 1922 में ए बी ठक्कर की भील सेवा मंडल की इन्होंने स्थापना की। स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष जेबी कृपलानी थे। जेबी कृपलानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के, जब स्वतंत्र हो रहा था भारत, उस समय कृपलानी जी कांग्रेस के अध्यक्ष थे। एम एन मुंशी जी जो हैं विधानसभा विधान भवन के संस्थापक हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की प्रस्तावना में गणराज्य शब्द से पहले नहीं है? तो संविधान की प्रस्तावना अगर आप लोगों ने पढ़ी होगी, हम भारत के लोग, भारत को एक लोकतांत्रिक, इस तरीके से आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो प्रस्तावना जो है भारत को एक संप्रभु, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य घोषित करती है। तो इसमें संघीय शब्द जो है पहले नहीं आ रहा है। हम भारत के लोग संप्रभु, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य, न्याय, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्वता को अपनाते हुए, ठीक है ना, ये शपथ लेते हैं। तो जिनका भी आंसर आ रहा है संघीय बिल्कुल राइट है। संप्रभु है, लोकतांत्रिक है, समाजवादी, सब कुछ है, लेकिन संघीय नहीं है। अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर भारत की संविधान सभा के किसके अध्यक्ष थे? तो दोस्तों कृष्णा स्वामी अय्यर जी किस के अध्यक्ष थे, किस समिति के दोस्तों अध्यक्ष थे, ये आपको बताना है। तो कृष्णा स्वामी अय्यर जी हमारे जो थे दोस्तों, अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो ये जो थे आप लोगों के यहाँ पर संघ शक्ति समिति। तो दोस्तों याद रखिएगा दोस्तों प्रत्यय पत्र समिति, ठीक है ना, क्रेडेंशियल कमेटी, क्रेडेंशियल कमेटी के अध्यक्ष थे अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर भारत के संविधान सभा के प्रत्यय पत्र समिति के अध्यक्ष थे। संघ समिति के अध्यक्ष थे दोस्तों जेएल नेहरू जी। नेहरू जी, जेएल नेहरू जी आपके संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष थे। सूची समिति की बात करेंगे, कार्य सूची समिति के अध्यक्ष थे मुंशी जी, के एम के एम मुंशी जी कार्य समिति के अध्यक्ष थे। और मौलिक अधिकार उप समिति के अध्यक्ष थे जेबी जेबी कृपलानी जी। और अभी मैंने आप लोगों को पढ़ाया था जेबी कृपलानी जी दोस्तों कांग्रेस के अध्यक्ष रहे थे। स्वतंत्र, जब भारत स्वतंत्र हो रहा था तो उस समय कांग्रेस के जो अध्यक्ष थे वो आपके जेबी कृपलानी जी ही थे, ठीक है ना। तो याद रखना दोस्तों, अय्यर जी, प्रत्यय पत्र समिति, संघ संघ शक्ति समिति नेहरू जी, कार्यसूची मुंशी जी और आपके मौलिक अधिकार उप समिति जेबी कृपलानी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा को भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 की धारा किसके द्वारा मान्यता प्रदान की गई? दोस्तों भारत स्वतंत्रता अधिनियम 1947 की अगर हम बात करेंगे तो इसको किस धारा के द्वारा मान्यता प्रदान की गई? तो राइट आंसर हो जाएगा धारा 8 के 1 के तहत। संविधान सभा की भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 की धारा 8 के 1 के तहत मान्यता प्रदान की गई, ठीक है ना। 8 में जो है सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 में है, 6 के 2 में आपका क्या है पासपोर्ट अधिनियम 1967 है, धारा 10 के 1 में औद्योगिक विवाद अधिनियम 1947 है, धारा 12 के 2 में भूमि अधिग्रहण अधिनियम अठारह सौ चौरानवे, माल की बिक्री अधिनियम 1930। तो बहुत ही ये डीपली क्वेश्चन है दोस्तों जो आपके एक्ट से बन रहे हैं और इन धाराओं से पूछे जा रहे हैं यहाँ पर, तो धाराओं की भी यहाँ पर आप लोगों को डीपली नॉलेज होनी चाहिए। अब दोस्तों हम बात करते हैं जीवी मावलंकर जी की। जैसा कि आपको पता होगा गणेश वासुदेव मावलंकर जी हमारे, अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे, तो भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष थे। किस चीज के? मौलिक अधिकारों, अल्पसंख्यक और जनजाति और बहिष्कृत क्षेत्रों की सलाहकार समिति से, कार्यों पर समिति से, व्यापार समिति के आदेश से या राष्ट्रीय ध्वज पर तदर्थ समिति के अध्यक्ष थे। अब ये तो हम लोगों को रटा हुआ है कि जीवी मावलंकर लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष, मीरा कुमार जी प्रथम महिला अध्यक्ष, लेकिन अब बताइए किस समिति के अध्यक्ष थे? क्वेश्चन के इन्होंने थोड़ा सा डीपली पूछा और यहां पर आप लोग हिल गए, तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कार्यों पर समिति के अध्यक्ष थे, ठीक है ना। जीवी मावलंकर जी लोकसभा के पहले स्पीकर थे। अगर मैं आप लोगों से बात करूं मौलिक अधिकारों, अल्पसंख्यकों और आदिवासी और बहिष्कृत क्षेत्रों पर सलाहकार समिति के अध्यक्ष थे वल्लभ भाई पटेल जी। वल्लभ भाई पटेल जी, वीवीपी याद रखिएगा, मौलिक अधिकार, अल्पसंख्यक, जनजाति, बहिष्कृत क्षेत्रों की सलाहकार समिति वीवीपी। और व्यापार समिति, व्यापार आ गए मुंशी जी, व्यापार आ गए दोस्तों के एम मुंशी जी आ गए दोस्तों। और राष्ट्रीय ध्वज अभी मैंने आपको पढ़ा है, राष्ट्रीय ध्वज पर आपके थे राजेंद्र प्रसाद जी, ये हमारे संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे। और सच्चिदानंद सिन्हा जी अस्थायी अध्यक्ष थे। नौ दो ग्यारह याद रखना, नौ दो ग्यारह। नौ नंबर पे आप लोगों के क्या थे, नौ तारीख को दोस्तों यहाँ पर नौ दिसंबर को आपके सच्चिदानंद सिन्हा चुना चुने जाते हैं और ग्यारह तारीख को चुने जाते हैं आपके राजेंद्र प्रसाद जी संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष के रूप में।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, संविधान सभा का दसवां सत्र जो है दोस्तों कब आयोजित किया गया था? संविधान सभा का दसवां सत्र जो है कब आयोजित किया गया था? तो ये आयोजित किया गया था 6 से 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है ना। दसवां सत्र पूछ लिया, मतलब इतना डीपली क्वेश्चन पूछ रहा है आप लोगों से। चलो मैं पहला सत्र आप लोगों को बता देता हूं। यहाँ पर संविधान का पहला सत्र जो है दोस्तों, ये याद रखना दोस्तों, पहला सत्र जो है 9 से 23 दिसंबर 1946 को पहला सत्र हुआ था। दूसरा सत्र 20 से 25 मई जनवरी 1947 में। तीसरा सत्र जो है दोस्तों आपका 28 अप्रैल से 2 मई 1947 में। चौथा सत्र 1931 से, ठीक ना, 1947 में। पांचवा, छठा, सातवां, ग्यारहवां सत्र, ये सब आपको पता होना चाहिए। संविधान के दोस्तों सारे सत्र आपको कम से कम 11 सत्र तो जो हैं आप लोगों को पता होने ही चाहिए। ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। और सभी लोगों से मेरा निवेदन है कि वीडियो को लाइक करते रहिए, क्लास को शेयर करते रहिए और अपनी क्लास को मिलकर जो है आप सभी लोग सपोर्ट करते रहिए, क्योंकि आज का जो सेशन है बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत हेल्पफुल है। और जिस भी तरीके से जैसे भी क्वेश्चन जो भी आप लोगों के एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, बिल्कुल वैसे ही हूबहू दोस्तों पेपर में आए हुए क्वेश्चन हम आप लोगों को प्रोवाइड करा रहे हैं। सर ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये वापस तो नहीं आएंगे, क्यों नहीं आएंगे? अभी मैंने कहा आपसे 2020 में क्वेश्चन अगर पूछा गया है, 2021 में रिपीट हो रहा है, तो क्यों नहीं आएंगे? अगर my dear दसवां सत्र पूछा है तो आपसे पहला सत्र पूछ लिया जाएगा, आप लोगों से ग्यारह सत्र पूछ लिया जाएगा, तो क्यों नहीं रिपीट होंगे? बिल्कुल रिपीट होंगे। दिमाग इतना लगाना है कि जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, सेल्फ स्टडी जब आप लोग करते हैं तो सेल्फ स्टडी में केवल इतना करना है, जो हम आप लोगों को पढ़ा रहे हैं बस वो टॉपिक पूरा कवर कर लेना है, कुछ भी बाहर नहीं जाएगा, ठीक है ना। जब कोरोना वापस आ सकता है तो क्वेश्चन वापस क्यों नहीं आ सकते? बिल्कुल सही। निम्नलिखित में से 1946 में मद्रास निर्वाचन क्षेत्र में संविधान सभा का हिस्सा बना था दोस्तों कौन? दोस्तों अब आप लोगों को यहां पर बताना है निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से कौन 1946 में मद्रास निर्वाचन क्षेत्र से संविधान सभा का हिस्सा बना था? तो ये थे दोस्तों अम्मू स्वामीनाथन जी, जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों अम्मू स्वामीनाथन जी, बिल्कुल राइट है। सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा अम्मू स्वामीनाथन 1946 में आप लोगों के मद्रास निर्वाचन क्षेत्र से संविधान सभा के लिए चुने गए थे। स्वामीनाथन जो हैं आपके 1942 में आप लोगों के भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को अध्यक्ष के रूप में चुना गया था और इसके उपाध्यक्ष थे हरेंद्र कुमार मुखर्जी थे, ठीक है। अब ये थोड़ी ना पेपर में आ रहा है, तो ये जो क्वेश्चन है पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है। उपाध्यक्ष कौन थे आपके? हरेंद्र कुमार मुखर्जी थे। भारत छोड़ो आंदोलन में भी शामिल थे आप लोगों के स्वामीनाथन जी।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है। मैथ की क्लास अभी सुबह हमने मॉर्निंग में 11 बजे आपको करा दी थी, आप जो है यहाँ पर क्लास की लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। चलिए इसको देखिए, संविधान सभा की प्रारूप समिति में कितने सदस्य होते हैं? संविधान सभा की प्रारूप समिति में 7 सदस्य थे। संविधान सभा की प्रारूप समिति में दोस्तों आपके 7 सदस्य थे। इसमें आपके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इसके अध्यक्ष थे। 7 सदस्य में आपके अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर, एन गोपाला स्वामी, फिर आप लोगों का B R Ambedkar, K M Munshi, Mohammad Saadulla ji, B L Mittal ji और डीपी खेतान जी। ठीक है, तो जिन दोस्तों का आंसर आ रहा है 7, बिल्कुल राइट है। तो प्रारूप समिति में 7 अध्यक्ष, 7 जो थे आपके सदस्य थे और इसके अध्यक्ष थे भीमराव अंबेडकर जी। बाकी याद रखिएगा दोस्तों, कृष्ण स्वामी अय्यर जी, ठीक है ना, गोपाल स्वामी जी, अंबेडकर जी, के एम मुंशी जी, फिर आप लोगों का मोहम्मद सादतुल्ला जी, फिर आप लोगों के दोस्तों यहाँ पर आ जाएंगे बी एल मित्तल जी और फिर आ जाएंगे दोस्तों डीपी खेतान जी, डीपी खेतान जी। तो दोस्तों कृष्ण स्वामी अय्यर जी, गोपाल जी, गोपाल स्वामी, अंबेडकर जी, और ये के से मतलब आपका क्या है दोस्तों, इस के का मतलब आप लोग याद रखिएगा दोस्तों, अंबेडकर जी हो गए, ये है के एम मुंशी जी, के एम मुंशी जी। फिर बी से दोस्तों आपका क्या है दोस्तों, मोहम्मद सादतुल्ला जी, मित्तल जी और हमारे यहाँ पर दोस्तों खेतान जी। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं आगे। भारत का संविधान हस्तलिखित है। भारत का संविधान किसके द्वारा हस्तलिखित है? हमारे संविधान को किसने बैठकर हाथों से लिखा है दोस्तों? फटाफट से आप लोग मुझे बताइए, आपका करेक्ट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा। तो मेरे प्यारे मित्रों, अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, भारत का संविधान किसके द्वारा हाथों से लिखा गया है, तो ये है प्रेम बिहारी नारायण रायजादा। सही जवाब हो जाएगा प्रेम बिहारी नारायण रायजादा। तो भारत का संविधान प्रेम बिहारी नारायण रायजादा द्वारा हाथ से लिखा गया। इन्होंने हिंदी और इंग्लिश दोनों में तीन सौ पचानवे आर्टिकल्स, 8 अनुसूचियां और संविधान की प्रस्तावना को हस्तलिखित करने में 6 महीने का समय लिया था। समझ रहे हो दोस्तों, इतनी मेहनत की है दोस्तों इन्होंने। प्रेम बिहारी नारायण जी ने 6 महीने लिए थे दोस्तों यहाँ पर संविधान को लिखने में। और आपको ये तो पता ही होगा दोस्तों, संविधान बनने में 2 वर्ष 11 माह और 18 दिन का समय लग गया था, तो 6 महीने लिखना तो लाजमी है। तो सही जवाब हो जाएगा प्रेम बिहारी नारायण रायजादा, प्रेम बिहारी नारायण रायजादा। संविधान सभा की पहली बैठक कब आयोजित की गई थी? तो हमने आपको कई बार पढ़ाया, संविधान सभा की पहली बैठक जो है 9 दिसंबर 1946 को आयोजित की गई थी, जिसमें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को इसका अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। पहले अध्यक्ष यही थे, बाद में आपके जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को इसका स्थायी अध्यक्ष बनाया गया।
ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, किसी राज्य के राज्यपाल के रूप में नियुक्ति के लिए भारत के संविधान द्वारा भारत के संविधान द्वारा जो है निर्धारित न्यूनतम निर्धारित आयु कितनी है, यह आप लोगों को बताना है। तो आप लोगों का सही जवाब क्या होगा, ए, बी, सी या फिर डी। तो जिनका भी आंसर 35 साल आ रहा है बिल्कुल राइट है। तो दोस्तों किसी राज्य के राज्यपाल के रूप में नियुक्ति के लिए भारत के संविधान द्वारा निर्धारित न्यूनतम आयु कितनी है, तो राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का 35 साल होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर। समझ में आ रहा है। तो प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा, ये हमारा आर्टिकल नंबर एक सौ तिरपन में है। ये हमारा जो है दोस्तों आर्टिकल नंबर एक सौ तिरपन में है। इस बात को आप लोग जो है याद रखिएगा, आर्टिकल नंबर एक सौ तिरपन। देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है और मेरा आप सभी लोगों से निवेदन है कि वीडियो को लाइक करते रहिए और शेयर करते रहिए, ठीक है ना। संविधान के भाग छह में राज्यपाल का वर्णन किया गया है। संविधान के भाग छह में जो है दोस्तों राज्यपाल का जो है वर्णन किया गया है, ठीक है। एक सौ तिरपन से लेकर एक सौ सड़सठ तक, एक सौ तिरपन से लेकर एक सौ सड़सठ तक जो है राज्यपाल की कार्यकारिणी के बारे में बताया गया है। शिव बाबू ये क्लास सीआरपीएफ के लिए भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अलग से नहीं करा पाएंगे आपको क्योंकि एक इंसान अलग अलग क्लास नहीं करा सकता, हमारे पास इतनी बड़ी टीम नहीं है, एक अकेला आदमी जितना आपके लिए कर सकता है वो कर रहा है। तो शिव बाबू अगर आपको फोकस करना है तो मैं जो क्वेश्चन पढ़ा रहा हूं अगर आप इतना ही पढ़ लोगे तो आपका कोई भी एग्जाम क्रैक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान ने कई संस्थागत विवरण और प्रक्रियाओं को अपनाया। दोस्तों अब इसको बताइए, भारत के संविधान ने कई संस्थागत वितरण और प्रतिक्रियाओं को अपनाया, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम 1935। तो जिनका भी आंसर आ रहा है भारत सरकार अधिनियम 1935 बिल्कुल राइट है, सही जवाब हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम 1935। इसे अपनाया गया। भारत सरकार अधिनियम 1935 की विशेषता क्या है? प्रांतीय द्वैध शासन का उन्मूलन, केंद्र में द्वैध शासन की शुरुआत और भारत की स्वतंत्रता की दिशा में एक बड़ा कदम था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आपके सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। हाँ, एमटीएस के लिए मैं आपको इंग्लिश और जीएस पूरे ही करा दूंगे, इंग्लिश और मैं आपको जीके पूरी कंप्लीट कराऊंगा दोस्तों, जिसमें सब कुछ होगा आपका, ठीक है ना। अब ये देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने विधायिका में संघीय विशेषता और प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत की और केंद्र और प्रांतों के बीच विधायी शक्तियों के वितरण का प्रावधान किया? तो निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने विधायिका में संघीय विशेषताओं और प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत की और केंद्र और प्रांतों के बीच विधायी शक्तियों के वितरण का भी प्रावधान किया?
तो आपका राइट आंसर हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम 1935। तो जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों भारत सरकार अधिनियम 1935। ऑनलाइन स्टडी, आपकी बात बिल्कुल सही है, एक अकेला आदमी पहाड़ तोड़ सकता है, मांझी द माउंट मैन, ठीक है ना, आपने बिल्कुल सही कहा, मांझी द माउंटेन मैन। लेकिन पहाड़ तोड़ने के लिए भी समय तो चाहिए ना दोस्तों, पहाड़ तोड़ने के लिए समय तो चाहिए। जिस तरीके से दोस्तों एक आदमी पहाड़ तोड़ने में अगर 50 दिन का समय लेता है दोस्तों, तो 50 आदमी पहाड़ तोड़ने में सिर्फ एक दिन का समय लेंगे। तो ये तो थोड़ा सा आपको पता चलेगा ही ना, एक आदमी पहाड़ तोड़ने में अगर 50 दिन ले रहा है तो 50 आदमी पहाड़ तोड़ने में सिर्फ एक दिन ही लेंगे दोस्तों। बात बराबर है दोस्तों, लेकिन टाइम लग जाता ना, एक आदमी को करने में थोड़ा टाइम लग जाता है, वहीं 50 आदमी होते हैं तो काम थोड़ा जल्दी हो जाता है, लेकिन कर सब लेंगे दोस्तों, छोड़ेंगे कुछ भी नहीं। तो मेरे प्यारे मित्रों, भारत सरकार अधिनियम 1935 में विधायिका में संघीय विशेषताएं और प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत की गई और केंद्र और प्रांतों के बीच में जो है दोस्तों वितरण शक्तियों का प्रावधान किया गया। तो राइट आंसर आ रहा है दोस्तों बी आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। संविधान सभा की कुल सदस्यता तीन सौ नवासी थी, जिसमें रियासतों के कितने प्रतिनिधि शामिल थे दोस्तों? जिसमें दोस्तों आपको बताने हैं रियासतों के कितने प्रतिनिधि जो थे आप लोगों के शामिल थे, ये आपको बताना है। एक बहुत ही बेहतरीन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, भाइयों मेरा आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए। दो सौ बानवे याद रखना दोस्तों, दो सौ बानवे जो थे प्रांतों के प्रतिनिधि थे। दो सौ बानवे जो थे दोस्तों प्रांतों के प्रतिनिधि थे। दो सौ बानवे। श्रवण कुमार बताइए मैं क्या सहायता कर सकता हूं, ये नाचीज आपके लिए क्या कर सकती है, ये बताइए। तिरानवे जो थे दोस्तों इसमें रियासतों के सदस्य थे, तिरानवे जो थे इसमें आप लोगों के रियासतों के सदस्य थे, ठीक है ना। और बाकी दोस्तों जो चार थे आप लोगों के चार, ये दिल्ली, अजमेर, मेरवाड़ा, कुर्ग और ब्रिटिश बलूचिस्तान के मुख्य सदस्य थे। तो दो सौ बानवे प्रांतों के प्रतिनिधि, तिरानवे रियासतों के प्रतिनिधि, चार आप लोगों के दिल्ली, अजमेर, मेरवाड़ा, कुर्ग और ब्रिटिश बलूचिस्तान के सदस्य। अरे संजना जी आप पढ़ाई पर ध्यान दो, वायरस आप भी पढ़ाई पर फोकस करो, किसी से बात मत करो, ठीक है, सब अपने आप में महान है। तो जिन दोस्तों का आंसर तिरानवे आ रहा है बिल्कुल राइट है, सही जवाब हो जाएगा दोस्तों आपका तिरानवे। दोस्तों संविधान सभा के सदस्यों ने भारत के संविधान पर कब हस्ताक्षर किए थे? चलिए फटाक से बताइए दोस्तों, संविधान सभा के सदस्यों ने, संविधान सभा के सदस्यों ने भारत के संविधान पर कब हस्ताक्षर किए थे?
तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग यहाँ पर जानते ही होंगे, 24 जनवरी 1950 को, नोट कर लीजिए दोस्तों, 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा के सदस्यों ने 24 जनवरी 1950 को भारत के संविधान पर जो है हस्ताक्षर किए। उस दिन संविधान सभा की अंतिम बैठक हुई। भारत के संविधान में आपके तीन सौ पचानवे आर्टिकल्स, 8 आप लोगों की अनुसूचियां, 22 भाग थे, ठीक है ना, और इन सभी को स्वीकार किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, निम्नलिखित में से किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने संविधान सभा की मांग की थी? दोस्तों कांग्रेस ने संविधान सभा की कब मांग की थी? एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने है। तो बात है 1934 की। याद रखना दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए इंपॉर्टेंट बात है। 1934 में भारत में कम्युनिस्ट आंदोलन अग्रणी एम एन रॉय द्वारा संविधान सभा के एक विचार को प्रस्तावित किया गया था। एम एन रॉय द्वारा जो है संविधान के संविधान सभा के विचार को प्रस्तावित किया गया था और 1935 में दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की आधिकारिक मांग बन गई। 1935 में दोस्तों ये कांग्रेस की एक आधिकारिक मांग बन गई। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है दोस्तों, किस में नियमों और सिद्धांतों के एक सेट को प्रस्तुत करने में मदद करता है जिस पर देश के सभी लोग जिस तरह से देश पर शासन करना चाहते हैं उसके आधार के रूप में सहमत हो सकते हैं? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा संविधान। संविधान नियमों और सिद्धांतों का एक सेट है जो प्रस्तुत करने में मदद करता है जिस पर देश के सभी लोग जिस तरह से देश की शासित जिस तरह देश को शासित करना चाहते हैं उसके आधार पर सहमत हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 1946 में निम्नलिखित में से किसे भारतीय संविधान सभा का अंतरिम अध्यक्ष बनाया गया था? तो संविधान सभा का अंतरिम अध्यक्ष जो है 1946 में किसे बनाया गया था? 1946 में संविधान सभा का अंतरिम अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को बनाया गया था। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को यहाँ पर बनाया गया था, ठीक है ना, सच्चिदानंद सिन्हा को यहाँ पर बनाया गया था, ठीक है। सर को ये ना दीजिए, क्या ना दीजिए भाई? तो मेरे प्यारे मित्रों, भाई मैं जो है यूपी से हूँ, स्लो मोड मैंने इसलिए लगा रखा है क्योंकि कुछ ना पढ़ने वाले लोगों ने नाक में दम कर रखा है, जिससे मुझे बहुत इरिटेशन होता है। आप लोग आंसर नहीं दे रहे हो चलेगा, लेकिन कोई यहाँ पर बात करेगा ये बिल्कुल नहीं चलेगा। तो उससे दिमाग जो है दोस्तों यहाँ पर दिमाग बिल्कुल ख़राब हो जाता है। एक तो मैं पढ़ा रहा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ, और तुम लोग जो है बातें करने में अपना टाइम बर्बाद कर रहे हो।
तो वह आरा बिहार के रहने वाले थे, वह पेशे से वकील थे। राजेंद्र प्रसाद दो दिन बाद 11 दिसंबर को संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष चुने गए। अगला क्वेश्चन देखिए, इसको बताइए, भारत के संविधान सभा के मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो मसौदा समिति के अध्यक्ष दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। सही जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में हर साल संविधान दिवस किस दिन मनाया जाता है? भारत में दोस्तों हर साल जो है संविधान दिवस कब मनाया जाता है? संविधान दिवस मनाया जाता है दोस्तों 26 नवंबर को, क्योंकि दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ था और 26 जनवरी 1950 को उसको लागू किया गया। तो भारत के संविधान को अपनाने के उपलक्ष्य में हर साल 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत की संविधान सभा ने भारत के संविधान को अपनाया और 26 जनवरी 1950 को इसको लागू किया। उनचास में अपनाया और 50 में दोस्तों लागू किया, इन दोनों में बहुत बड़ा फर्क है। जितने भी लोग देख रहे हैं, जैसे मैं देख पा रहा हूँ श्रवण भाई जुड़े हैं, नीर है, नायरा है, बैजू है, संगीता चौधरी, सुमित हैं, कुलदीप हैं, ठीक है ना, राम सागर हैं, स्वाति हैं, रूमा, सुमित, ठीक है ना, कांति, नितेश यादव, अनीता, विपिन, राम सागर, हैरी, स्वाति, कुलदीप, वायरस, जितने भी लोग जुड़े हैं, मेरा आपसे निवेदन है, रितु, सभी लोग वीडियो को लाइक करते रहें और जिन दोस्तों ने अभी तक क्लास को शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों क्लास को लाइक कर दें। जिन दोस्तों ने क्लास को शेयर नहीं किया है फटाफट से क्लास को शेयर कर दीजिए। भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन है? तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन है दोस्तों? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। अगला क्वेश्चन देखिए, इसको बताइए दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने भारतीय संविधान की प्रस्तावना को भारतीय संविधान की राजनैतिक कुंडली के रूप में वर्णित किया? तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना को राजनीतिक कुंडली के रूप में वर्णित किया तो ये हैं दोस्तों आपके कन्हैया लाल मणिकलाल मुंशी जी। इन्हीं का नाम है दोस्तों के एम मुंशी जी, ठीक है ना। इन्होंने क्या किया दोस्तों, कन्हैया लाल मणिकलाल मुंशी जी ने जो है प्रस्तावना को संविधान की कुंडली का, प्रस्तावना को संविधान की कुंडली का के एम मुंशी जी ने। भारत में पहला संविधान सभा चुनाव कब हुआ था? भारत में पहला जो है दोस्तों संविधान सभा चुनाव कब हुआ था? तो पहला संविधान सभा चुनाव 1946 में हुआ। भारत में पहला संविधान सभा चुनाव 1946 में हुआ। गणतंत्र भारत संविधान के मुताबिक 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा अपनाया गया, जिसे 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया।
दोस्तों अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू और बाकी के आठ कांग्रेस नेताओं ने किस वर्ष भारतीय संविधान का प्रारूप तैयार किया था? तो भारतीय संविधान का प्रारूप तैयार किया था 1928 में। आप लोगों ने पढ़ा होगा मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट, ठीक है ना, आप लोगों ने पढ़ा होगा दोस्तों यहाँ पर मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट की अगर हम बात करेंगे, मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट 1928, तो जिनका भी आंसर 1928 आ रहा है बिल्कुल राइट है। पंडित मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता वाली एक समिति बनाई गई। यह समिति तब बनाई गई थी जब भारत के राज्य में सचिव लॉर्ड विरकेन हेड ने भारतीय नेताओं को देश के लिए एक संविधान का मसौदा तैयार करने के लिए कहा था। तो इस समय सचिव कौन था? इस समय भारत का राज्य सचिव कौन था दोस्तों? इस समय भारत का राज्य सचिव था लॉर्ड विरकिन हेड, लॉर्ड विरकिन हेड था। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संघीय ढांचे की विशेषता नहीं है? भारतीय संघीय ढांचे की विशेषता नहीं है, लिखित संविधान है, विवादों को निपटाने के लिए स्वतंत्र न्यायपालिका है, केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन है, लेकिन एकल स्तरीय सरकार ये नहीं है। ये संघीय ढांचे की विशेषता नहीं है। एकल स्तरीय सरकार, एकल स्तरीय सरकार ये आपका नहीं होगा। तो जिनका भी आंसर आ रहा है एकल स्तरीय सरकार बिल्कुल राइट है। एकल स्तरीय सरकार भारतीय संघीय ढांचे की विशेषता नहीं है। भारत में सरकार के तीन संघ हैं, तीन स्तर हैं, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार। तो भारत में दोस्तों तीन स्तरीय सरकार है। भारत की बात करेंगे दोस्तों, तीन स्तरीय सरकार है दोस्तों, केंद्र सरकार, दूसरी है दोस्तों आपकी राज्य सरकार और तीसरी है दोस्तों आपकी स्थानीय सरकार। केंद्र, राज्य और स्थानीय सरकार। तो एकल स्तरीय नहीं है दोस्तों, ये तीन स्तर हैं इसके, सरकार के तीन स्तर हैं भारत में। स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के आदर्श ये किस संविधान से लिए गए हैं? दोस्तों स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के जो आदर्श हैं दोस्तों ये किस संविधान से लिए गए हैं? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर फ्रांस हो जाएगा। स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के आदर्श भारत के संविधान की प्रस्तावना में फ्रांस से लिए गए हैं। तो जिन दोस्तों का आंसर फ्रांस आ रहा है बिल्कुल राइट है। सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर आप लोगों का फ्रांस होगा। जिन दोस्तों का आंसर फ्रांस आ रहा है बिल्कुल राइट है। करेक्ट आंसर आप लोगों का दोस्तों यहाँ पर फ्रांस हो जाएगा। जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं, मेरा सभी लोगों से निवेदन है कि वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें और अपनी क्लास को मिलकर आप लोग सपोर्ट करते रहें। भारतीय संविधान तैयार करने के दौरान 1946 में सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया गया था बी एन राव जी को।
ठीक है, तो अभी मैंने आप लोगों को पढ़ाया संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार बी एन राव जी को नियुक्त किया गया था, जो एक विधिवेत्ता थे और उन्हें संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया। राव ने संविधान का प्रारूप मूल तैयार किया, ठीक है ना, संविधान का मूल प्रारूप तैयार किया। निम्न में से कौन एक संवैधानिक निकाय नहीं है? तो दोस्तों नीति आयोग, नीति आयोग नहीं, वित्त आयोग है आपका, वित्त आयोग है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग है, चुनाव आयोग है, लेकिन नीति आयोग एक संवैधानिक निकाय नहीं है। पहले इसका नाम योजना आयोग था, इसको कभी भी संसद के अधिनियम के रूप में पारित नहीं किया गया और ना ही संविधान में कहीं भी इसका उल्लेख किया गया है। इस प्रकार यह निश्चित रूप से ना तो वैधानिक है और ना ही संवैधानिक निकाय है। ना तो दोस्तों वैधानिक है और ना ही ये जो है आपका संवैधानिक है। इसका गठन जो है 1 जनवरी 2015 को किया गया था। इसका गठन जो है दोस्तों 1 जनवरी 2015 को किया गया था। आप नीति की फुल फॉर्म बताएंगे, मैंने कल भी पूछा था लेकिन कोई भी नीति की फुल फॉर्म मुझे नहीं बता पाया। किसी को पता है दोस्तों नीति की फुल फॉर्म कोई है मैदान में तो सामने निकल कर आए। है किसी में स्टेमिना, है किसी में दम, सामने आओ और जवाब दो, फुल फॉर्म बताओ नीति की फुल फॉर्म। अध्यक्ष इसके हमेशा प्रधानमंत्री रहते हैं। अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विशेषण प्रस्तावना का भाग नहीं है? तो प्रस्तावना का भाग नहीं है स्वतंत्रता, सहिष्णु, संप्रभु या धर्मनिरपेक्ष, ठीक है ना। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे सहिष्णु, टॉलरेंट, तो दोस्तों सहिष्णु जो है आपका ये प्रस्तावना का भाग नहीं है। National institution transforming India, very good, बिल्कुल सही बताया आप लोगों ने। National institution transforming India, very good, बहुत बढ़िया, शाबाश शाबाश, जीते रहो ऐसे ही नाम कमाते रहो। प्रस्तावना में भारत को एक संप्रभु, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य घोषित किया गया है। प्रस्तावना के छह उद्देश्य एकता, न्याय, शांति, रक्षा, कल्याण और स्वतंत्रता है। अब देखिए दोस्तों, भारतीय संविधान की प्रारूप समिति में कितने सदस्य थे? अभी मैंने पढ़ा है दोस्तों, प्रारूप समिति में आप लोगों के सात सदस्य थे, जिसमें आप लोगों के B R Ambedkar ji, B R Ambedkar ji, K M Munshi ji, ठीक है ना, ए के अय्यर जी, एन गोपाल स्वामी जी, मोहम्मद सादुल्ला जी, B L Mittal ji, B L Mittal ji और डीपी खेदान।
ओके, तो इसको कैसे याद रख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर बकान एमबीडी। तो दोस्तों बकान एमबीडी, तो दोस्तों भीमराव अंबेडकर जी। फिर दोस्तों आप लोगों के यहाँ पर अगर हम बात करेंगे दोस्तों K M Munshi ji, A K Iyer ji, A K Iyer ji, N K Gopalaswami ji, N Gopalaswami, Mohammad Saadulla, B L Mittal और DP Khaitan, DP Khaitan. Next question आपके सामने है, संविधान की मसौदा समिति की अध्यक्षता किसने की? संविधान की मसौदा समिति की अध्यक्षता जो है किसने की? संविधान की मसौदा समिति की अध्यक्षता कितनी बार मैंने पढ़ाया, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कब की थी? 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बाबा साहब अंबेडकर जी ने जो है राजेंद्र प्रसाद को भारतीय संविधान का अंतिम प्रारूप प्रस्तुत किया था। ठीक है, अगले क्वेश्चन आपके सामने आपके सामने दिया गया है, इसको बताइए दोस्तों। प्रांतीय संविधान समिति की अध्यक्षता किसने की थी? प्रांतीय संविधान की अगर हम बात करेंगे तो प्रांतीय संविधान समिति की अध्यक्षता की थी सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने। प्रांतीय संविधान की अध्यक्षता किसने की थी? प्रांतीय संविधान की अध्यक्षता की थी सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने यहाँ पर की थी। इस सभा में टोटल तेरह समितियों की नियुक्ति की गई थी। इस सभा में तेरह समितियों की नियुक्ति की गई थी। इनमें आठ प्रमुख समितियां थीं और बाकी कुछ छोटी समितियां थीं। तो प्रांतीय समिति की अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने की थी। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, भारत के संविधान द्वारा किस प्रकार की नागरिकता प्रदान की जाती है? भारत के संविधान के द्वारा एकल और समान नागरिकता प्रदान की जाती है। हम सब भारतीय हैं, हम ये नहीं बोलते कि हम यूपी के हैं, हम बिहारी हम बिहारी बाबू हैं, हम यूपी बाबू हैं, हम जो है कन्नड़ बाबू हैं, या फिर दोस्तों हम तेलुगु या कन्नड़ या ठीक है ना मलयाली हैं, ये कोई नहीं कहता दोस्तों। हम सब भारतीय हैं, हमारे अंदर एक ही भावना है कि हम सब भारतीय हैं। धर्मों में अनेकता होने के कारण भी हम सब भारतीय कहलाते हैं, ठीक है ना। हम सब भाई भाई हैं और हम सब भारतीय हैं, सिंगल हैं। तो जिनका भी आंसर एकल नागरिकता आ रहा है बिल्कुल राइट है। अगला क्वेश्चन देखिए, संविधान सभा ने भारत के संविधान को कब स्वीकार किया? तो संविधान सभा ने भारत के संविधान को जो है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार किया, ठीक है ना। तो जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास बिल्कुल राइट है। अगला क्वेश्चन, 1967 में भारत के संविधान में राजभाषाओं की सूची में निम्नलिखित में से कौन सी भाषा को शामिल किया गया था?
बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए दोस्तों। 1967 में भारत के संविधान में राजभाषाओं की सूची में किस भाषा को शामिल किया गया था? तो याद रखिएगा दोस्तों सिंधी। ये पेपर में दोस्तों क्वेश्चन आता है, 22 भाषाएं हैं, असमिया, बंगाली, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो, संथाली, मैथिली, डोंगरी, ठीक है ना। तो शुरुआत में दोस्तों केवल 14 भाषाएं थी। 1967 में दोस्तों आप लोगों की सिंधी भाषा को जो है शामिल किया गया था। 14 भाषाओं को जो है यहाँ पर शामिल किया गया था स्टार्टिंग में। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। भारतीय संविधान का जनक किसे माना जाता है? भारतीय संविधान का जनक माना जाता है बाबा साहब। बाबा साहब को भारतीय संविधान का जनक कहा जाता है। ये आधुनिक भारत के ने, महानतम नेताओं में से एक हैं और इन्हें संविधान का जनक माना जाता है, ठीक है। देखिए मोड से बच्चे आपको क्या प्रॉब्लम है, पढ़ाई कर लो ना, तुम्हें कमेंट करना है, कमेंट करने में क्या है, जरूरी है बातें करना। यदुवंशी चीकू जरूरी है बातें करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया, इसको देखिए। निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान के प्रारूपण के लिए जिम्मेदार संविधान सभा का हिस्सा नहीं था? तो कौन संविधान सभा का हिस्सा नहीं था? महात्मा गांधी, वल्लभ भाई पटेल, नेहरू जी, अंबेडकर जी। हमें तो एक ही व्यक्ति नजर आ रहे हैं इसमें जो संविधान सभा के हिस्सा नहीं थे, महात्मा गांधी जी। महात्मा गांधी जी जो थे संविधान सभा का हिस्सा नहीं थे। भारत के संविधान के मुताबिक एक राज्य में मध्यवर्ती स्तर की पंचायतों का गठन नहीं किया जा सकता है जिसकी आबादी अधिक ना हो। किससे अधिक ना हो? तो 20 लाख से अधिक जनसंख्या वाले राज्य के मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतों का गठन नहीं किया जा सकता। अगर 20 लाख से ज्यादा आबादी है दोस्तों तो मध्यवर्ती स्तर की पंचायतों का गठन नहीं किया जाएगा, ठीक है ना। तो जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों 20 लाख बिल्कुल राइट है। नहीं, टाइमिंग के लिए शिव बाबू आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। हम सुबह जो है 10 बजे के बाद से जो है अपने ऑफिस में बैठ जाते हैं और रात में 12 बजे तक जो है लगातार क्लास कराते रहते हैं। मेरा फंडा यही है, जब तक रहेगी जान तब तक करेंगे आपके लिए काम। तो जब तक जान लगे रहेगी आपके लिए काम करते रहेंगे। जब भूख लगेगी तब खाना खाएंगे बीच में, फिर खाना के बाद जान आएगी फिर आपको पढ़ाएंगे। जब तक रहेगी जान तब तक करेंगे आपके लिए काम। तो 10 बजे से 12 बजे तक मैं लगातार आपको क्लास कराता हूं। अधिक जानकारी के लिए आप लोग telegram group को ज्वाइन कर लीजिए। स्वतंत्र भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री कौन थे?
स्वतंत्र भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री आप लोगों के कौन थे? तो ये थे राजकुमारी बीबीजी अमृत कौर। तो जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों राजकुमारी बीबीजी अमृत कौर बिल्कुल राइट हो जाएगा। 2 फरवरी अठारह सौ नवासी से 6 फरवरी 1964 तक एक भारतीय कार्यकर्ता और राजनीतिज्ञ थी। 1947 में इन्हें भारत की पहली स्वास्थ्य मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया। ठीक है, तो जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों नाइनटीन एटी, एटीन एटी नाइन से दोस्तों 1964 तक ये रही हैं। तो जिनका भी आंसर आ रहा है राजकुमारी अमृता अमृत कौर बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय का उद्घाटन कब हुआ था? भारत में सुप्रीम कोर्ट का जो सुप्रीम कोर्ट का जो उद्घाटन है वो कब हुआ था? 28 जनवरी 1950 को। 28 जनवरी 1950 को सुबह साढ़े नौ बजे, टाइम भी मुझे एग्जैक्ट याद है दोस्तों, सुबह साढ़े नौ बजे जो है न्यायाधीशों ने सर्वोच्च न्यायालय में अपना स्थान ग्रहण किया था। सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर, 28 जनवरी 1950 को सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारत के संविधान में एकल नागरिकता की अवधारणा कहाँ से ली गई है? तो एकल नागरिकता की जो अवधारणा है दोस्तों ये कहाँ से ली गई है दोस्तों? तो बहुत अच्छा सवाल आपके सामने आपको दिया गया है, यूके से, यूनाइटेड किंगडम से जो है दोस्तों एकल नागरिकता की अवधारणा जो है दोस्तों यूनाइटेड किंगडम से ली गई है। तो दोस्तों यूनाइटेड किंगडम से आपका संसदीय सरकार, कानून का शासन, विधायी प्रक्रिया, एकल नागरिकता, कैबिनेट प्रणाली, विशेष अधिकार रिटे, संसदीय विशेष अधिकार, द्विसदनीयता, ये सब यूनाइटेड किंगडम से ली गई है। भारत के संविधान में द्विसदनीय संसद का प्रावधान करने का विचार कहाँ के संविधान से लिया गया है? तो द्विसदनीय बोलेंगे तो भी आपका राइट आंसर आ जाएगा ब्रिटिश आ जाएगा। तो सही जवाब हो जाएगा ब्रिटिश। द्विसदनीय विधायिका एक प्रकार का जिसमें दो अलग अलग विधानसभाएं होंगी, ठीक है ना, जिसे द्विसदनीय विधायिका के रूप में जाना जाता है। तो ये है ब्रिटिश, ब्रिटिश के संविधान से लिया गया है। भारत के संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को, नीति निर्देशक सिद्धांतों डीपीएसपी, ये तो रट्टा हुआ रट्टा मारा हुआ क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर आयरलैंड से।
तो आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है दोस्तों आपका डीपीएसपी लिया गया, राज्यसभा के सदस्यों का नामांकन और राष्ट्रपति के चुनाव की विधि, ठीक है ना। डीपीएसपी, राष्ट्रपति की चुनाव विधि और राज्यसभा के सदस्यों का नामांकन। ऑस्ट्रेलिया से लिया है दोस्तों समवर्ती सूची। समवर्ती सूची व्यापार, वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, ये ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको दिया गया है, भारत के संविधान में राज्यसभा के लिए सदस्यों के नामांकन की प्रक्रिया किस संविधान से ली गई है? तो सदस्यों का नामांकन भी जो है आपका आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। संविधान के संशोधन की प्रक्रिया जो है कहां से ली गई है? संविधान के संशोधन की प्रक्रिया जो है साउथ अफ्रीका से ली गई है। संविधान संशोधन आपको याद होगा दोस्तों आर्टिकल नंबर 368, आर्टिकल नंबर 368 बहुत ही जो है इंपॉर्टेंट है दोस्तों आप लोगों के लिए। तो दोस्तों आर्टिकल नंबर 368 याद रखिएगा। संविधान में संशोधन करने की प्रक्रिया जो है साउथ अफ्रीका के संविधान से ली गई है। और आज का अंतिम सवाल आप लोगों की स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों, देखते हैं आप लोगों में से कौन बताएगा। भारतीय संविधान में अपना अपनाया गया प्रावधान उस देश के संविधान जिसे वह लिया गया है कौन सा सुमेलित है? कानून के शासन का विचार ब्रिटिश संविधान, मौलिक अधिकारों का चार्टर संयुक्त राज्य अमेरिका, डीपीएसपी आयरिश संविधान, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के सिद्धांत। अभी मैंने आप लोगों को पढ़ाया था दोस्तों, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के जो सिद्धांत हैं ये फ्रांस के संविधान से लिया गया है। तो मैंने अभी आपको पढ़ाया था दोस्तों, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के जो सिद्धांत हैं इसको फ्रांस के साथ लिया गया है दोस्तों। और अब मैं आपको बता दूं, केंद्र के साथ संघ, केंद्र के साथ अपशिष्ट शक्ति, केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का वितरण, ये कनाडा के संविधान से लिया गया है। शक्तियों का जो बंटवारा है दोस्तों केंद्र और राज्यों के बीच में, ये कनाडा के संविधान से आप लोगों का लिया गया है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज का सेशन आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और अगर आज का सेशन आपको अच्छा लगा हो तो I hope आप वीडियो को लाइक करेंगे, अपनी क्लास को मिलकर शेयर करेंगे, अपनी क्लास को मिलकर सपोर्ट करेंगे। अब थोड़ी देर आपका लंच ब्रेक रहेगा। जिन लोगों ने भी अभी तक दोपहर का भोजन नहीं किया है तो सभी लोगों से मेरा आग्रह है दोपहर का भोजन कर लीजिए, उसके बाद क्लास कराते हैं, आधे घंटे के बाद क्लास शुरू करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय बीएसए, जय बीएसए क्लास, और आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत।